प्रश्न चार, एक समलंब चतुर्भुज की समानांतर भुजाएं क्रम से 50 मीटर और 33 मीटर हैं, तिर्यक भुजाएं 26 मीटर और 25 मीटर हैं, इसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। प्रश्न चार का ए, तो एक समलंब चतुर्भुज, तो समलंब चतुर्भुज पहले बना लेते हैं इस तरह से। इसको नाम दे देते हैं ए बी सी डी, ठीक है, इसको हम नाम दे देते हैं ए बी सी डी। तो ए बी सी डी एक समलंब चतुर्भुज है। तो कह रहा है एक समलंब चतुर्भुज की समानांतर भुजाएं क्रम से 50 मीटर, ये देखिए पूरा कितना है 50 मीटर, तो इसको इस तरह से हम लिख लेंगे। ये पूरा है, ए बी कितना है 50 मीटर, ठीक है, ए बी है 50 मीटर, यानी यहाँ से यहाँ तक की दूरी है 50 मीटर और 33 मीटर, ये है 33 मीटर, ये कितना है 33 मीटर, यानी यहाँ से यहाँ तक की दूरी है 33 मीटर, ठीक है। अब कह रहा है तिर्यक भुजाएं 26 मीटर और 25 मीटर हैं, ये है 26 मीटर, ये कितना है 26 मीटर और ये है 25 मीटर, ये कितना है 25 मीटर। तो चारों भुजा दिया हुआ है, समलंब चतुर्भुज का चारों भुजा दिया हुआ है, ठीक है। समानांतर भुजाएं 50 मीटर और 33 मीटर, तिर्यक भुजाएं, ये देखिए तिर्यक भुजा हुआ 26 मीटर और 25 मीटर। इसका क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, यानी इस समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना है। तो लिखेंगे यहाँ पे माना कि, माना कि A B C D, A B C D एक समलंब चतुर्भुज माना कि ए बी सी डी एक समलंब चतुर्भुज है जिसमें जिसमें ए बी बराबर पचास मीटर कॉमा डी सी बराबर तैंतीस मीटर कॉमा ए डी बराबर ए डी बराबर ए डी बराबर छब्बीस मीटर तथा तथा बी सी बराबर पच्चीस मीटर है। तो ए बी सी डी एक समलम चतुर्भुज है जिसमें ए बी पचास मीटर है, ए बी पचास मीटर है, डी सी डी सी तैंतीस मीटर है, ए डी छब्बीस मीटर और बी सी पच्चीस मीटर। तो इस तरह लिख लेंगे। अब लिखना है रचना। तो रचना क्या करना है, तो रचना में सी, देखिए सी से डी ए के समानांतर, देखिए सी से डी ए के समानांतर एक रेखा खींचना है इस तरह से, ठीक है। सी से डी ए के समानांतर सी सी ई एक रेखा खींचना है, ये रचना करना है खुद से, यानी सी शीर्ष सी से डी ए के समानांतर, यानी डी ए के समानांतर एक रेखा सी ई खींचना है। और सी एफ, देखिए सी एफ ये हो गया सी एफ, तो सी एफ तो सी एफ क्या है, लंब है ई बी पर, ई बी पर ये लंब है, ये भी खींचना है। सी एफ लंब है ई बी पर, तो दो रचना करना है इसमें, एक तो सी ए डी के समानांतर एक रेखा खींचना है इस तरह से, देखिए सी और सी एफ एक रेखा बनाना है जो कि ई बी पर लंब हो, यानी ये कोण कितना हो, नब्बे डिग्री का, ठीक है। लंब मतलब नब्बे डिग्री का कोण बना रहा हो, तो सी एफ एक लंब खींच लेना है ई बी पर, देखिए, और सी डी ए के समानांतर एक रेखा खींचना है, ये सी जो है इस डी ए के समानांतर रेखा खींचना है। तो दो रचना यहाँ पे करना है, तो लिखेंगे यहाँ पे, तो रचना में लिखना है सी ई, सी ई समानांतर, सी ई समानांतर डी ए तथा सी एफ लंब है किस पे, तो ई बी पर। ये दोनों रचना करना है खुद से। देखिए रचना इसीलिए लिखे हैं, तो रचना में क्या करना है, सी समानांतर डी ए एक रेखा खींचना है सी जो कि डी ए के समानांतर हो, और सी एफ एक रेखा खींचना है जो कि ई बी पर लंब हो। ठीक है, ये दोनों रचना कर लेना है, तभी इसका क्षेत्रफल ज्ञात हो पाएगा। अब लिखेंगे चूंकि चूंकि ए ई समानांतर ए ई समानांतर डी सी और और सी सी ई समानांतर डी ए, तो इसका क्या मतलब हुआ, तो ए ई जो है डी सी के समानांतर है। कैसे, क्योंकि ये समलंब चतुर्भुज है, तो समलंब चतुर्भुज में दो भुजा समानांतर होता है जो कि ए बी और डी सी है। देखिए ए बी और डी सी क्या है, समानांतर है। ये जो भुजा है और ये भुजा ए बी क्या है, समानांतर है। तो हम बोल सकते हैं कि ए ई यहाँ से यहाँ तक को ए ई समानांतर है डी सी के, क्योंकि ये पूरा भुजा ए बी जो है समानांतर है डी सी के, तो ए ई भी समानांतर होगा डी सी के। ठीक है, और हम रचना से अभी क्या बनाए हैं, सी समानांतर डी ए, सी समानांतर डी ए। ठीक है, तो ये इसके समानांतर है और ये जो है इसके समानांतर है। तो जब दोनों रेखा, ये रेखा, ये दोनों और ये दोनों जब समानांतर हो जाए तो इसको क्या कहेंगे, समानांतर चतुर्भुज। यानी ए ई सी डी को क्या कहेंगे, ए ई सी डी को कहेंगे समानांतर चतुर्भुज। तो यही हम लिखे हैं यहाँ पे, चूंकि ए ई जो है डी सी के समानांतर है और सी ए सी ई डी ए के समानांतर है, तो ए ई सी डी, ए ई सी डी एक समानांतर चतुर्भुज चतुर्भुज होगा। ठीक है, जब ये दोनों रेखा आपस में समानांतर है तो क्या होगा, ए ई सी डी एक समानांतर चतुर्भुज, ये नियम है समानांतर चतुर्भुज होने का। ठीक है, तो लिखेंगे अतः डीसी डीसी बराबर एई, डीसी बराबर एई बराबर कितना हो जाएगा, तैंतीस मीटर। ये कैसे होगा, तो देखिए जब ए ई सी डी एक समानांतर चतुर्भुज हो गया तो हम जानते हैं कि समानांतर चतुर्भुज में सम्मुख भुजा यानी आमने सामने का भुजा क्या होता है, बराबर। तो समानांतर चतुर्भुज में सम्मुख भुजा बराबर होता है। तो जब डी सी तैंतीस मीटर ये दिया हुआ है, देखिए डी सी कितना है तैंतीस मीटर, तो ए ई भी तैंतीस मीटर होगा, ए ई भी तैंतीस मीटर होगा। देखिए यहाँ से यहाँ तक ये भी तैंतीस मीटर होगा, क्योंकि समानांतर चतुर्भुज में क्या होता है, सम्मुख भुजा बराबर होता है। तो देखिए ये छब्बीस मीटर है तो ये भी छब्बीस मीटर हो जाएगा। अब तो इसको भी हम लिख ही देते हैं यहाँ पे, ये जो होगा ये भी छब्बीस मीटर हो जाएगा, ठीक है। ये सीई भी छब्बीस मीटर हो जाएगा, एडी और ईसी भी बराबर हो जाएगा। सीई समानांतर है डीए के, तो सीई बराबर होगा डीए के, यानी ये छब्बीस मीटर है तो ये भी छब्बीस होगा, ये तैंतीस है तो ये भी तैंतीस मीटर होगा। तो लिख लेंगे अतः डीसी बराबर एई बराबर तैंतीस मीटर, ठीक है, क्योंकि ए ई सी डी एक समानांतर चतुर्भुज है तो सम्मुख भुजा बराबर होता है, तो डीसी बराबर एई बराबर तैंतीस मीटर लिख लेंगे। तो कॉमा देंगे और लिखेंगे डीए बराबर सी बराबर छब्बीस मीटर, ठीक है। डीसी एई के बराबर हो जाएगा और डीए के बराबर हो जाएगा सी यानी छब्बीस मीटर, ठीक है। तो ये लिख लेंगे, आमने सामने का भुजा बराबर हो जाएगा। अब लिखेंगे पुनः पुनः ई बी बराबर ई बी, ई बी बराबर क्या हो जाएगा, A B minus A B minus A E. तो देखिए ई बी हमें क्यों निकालना है, तो ये जो ई बी है देखिए यहाँ से यहाँ तक, अब हमें ए ई मालूम हो चुका है तैंतीस मीटर, ठीक है, और ये पूरा ए बी है पचास मीटर, तो ई बी हम ज्ञात कर लेंगे। पचास में से तैंतीस घटा देंगे, यानी ए बी में से देखिए ये पूरा में से ए ई को घटा देंगे तो इतना ज्ञात हो जाएगा ई बी, यानी ये जो त्रिभुज का जो तीसरा भुजा है, देखिए एक भुजा तो छब्बीस मीटर हो गया, ये पच्चीस मीटर हो गया, तो ई बी भी अब ज्ञात हो जाएगा। ये जो आधार है इस त्रिभुज का, देखिए ये त्रिभुज बन रहा है, ठीक है, ई बी सी एक त्रिभुज बन रहा है, तो इसमें हम ई बी ज्ञात कर लेंगे।
ई बी कैसे ज्ञात करेंगे, तो ए बी दिया हुआ है पचास मीटर, यानी ए बी यहाँ से यहाँ तक दिया हुआ है पचास मीटर और ए ई हो गया तैंतीस मीटर, तो ई बी कितना हो जाएगा, पचास में से तैंतीस घटा देंगे तो ई बी बराबर हो जाएगा ए बी, ए बी कितना है पचास मीटर माइनस ए ई कितना आया है तैंतीस मीटर, तो कितना हो जाएगा, यानी दस में से तीन गया सात, चार में से तीन गया एक, यानी सत्रह मीटर। ई बी कितना हो गया सत्रह मीटर, तो ई बी कितना हो गया, देखिए यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक हो गया सत्रह मीटर, ठीक है। ये जो हो गया ई बी कितना हो गया सत्रह मीटर। अब इस त्रिभुज में तीनों भुजा ज्ञात हो गया है, देखिए ई सी भी, ई बी भी और बी सी भी। तो हिरोन सूत्र से हम इस त्रिभुज का क्षेत्रफल पहले ज्ञात करेंगे, ठीक है, त्रिभुज ई बी सी का। अब लिखेंगे यहाँ पे, अब त्रिभुज बी ई सी में या ई बी सी में कुछ भी लिख सकते हैं। तो त्रिभुज बी ई सी में एस बराबर, पहले एस निकालते हैं, तो एस बराबर क्या हो जाएगा, तीनों भुजा को जोड़ेंगे तो तीनों भुजा क्या क्या आया है, छब्बीस, छब्बीस मीटर जोड़ सत्रह मीटर जोड़ पच्चीस मीटर बटा दो, तो कितना आ जाएगा, देखिए। तो एस हिरोन सूत्र से क्षेत्रफल निकालने के लिए पहले क्या करना होता है, एस निकालना होता है। तो एस क्या है, यानी अर्ध परिमिति, अर्ध परिमिति को एस यानी सेमी पेरीमीटर से इंग्लिश में बोलते हैं, तो उसी का एस बराबर लिखना है। तो एस बराबर यानी अर्ध परिमिति पहले निकाल लेंगे, तो परिमिति यानी तीनों भुजा को जोड़ेंगे तो परिमिति निकल जाएगा और दो से भाग दे देंगे तो अर्ध परिमिति यानी परिमिति का आधा हो जाएगा। तो सात पाँच बारह, बारह छः अट्ठारह, हाथ में रहा एक, दो एक तीन, तीन एक चार, चार दो छः, यानी अड़सठ मीटर बटा दो कितना आ जाएगा, दो तिया छः, दो चौक आठ, यानी चौंतीस मीटर। कितना आ गया, चौंतीस मीटर। तो अर्ध परिमिति आ गया चौ-, चौंतीस मीटर। अब लिखेंगे त्रिभुज बीईसी, बीईसी का क्षेत्रफल, त्रिभुज बी सी का क्षेत्रफल बराबर, तो हिरोन सूत्र क्या होता है, यानी एस पहले तो अंडर रूट होगा, तो एस गुना S minus S minus A S minus B S minus C. तो देखिए ये हो जाएगा अंडर रूट एस, एस कितना आया है चौंतीस, तो लिख लेंगे चौंतीस, फिर एस के जगह पे चौंतीस लिखेंगे यानी अर्ध परिमिति। ए, ए के जगह पे देखिए ए बी सी यानी तीनों भुजा, तो ए छब्बीस, बी सत्रह और सी पच्चीस, ठीक है। ए बी सी, ए जोड़ बी जोड़ सी बटा दो होता है एस बराबर, तो ए के जगह पे हम छब्बीस लिखे हैं, बी के जगह पे सत्रह और सी के जगह पे पच्चीस, तो यानी पहली भुजा है छब्बीस, तो ए के जगह पे छब्बीस लिखेंगे गुना फिर चौंतीस माइनस बी के जगह पे सत्रह और सी के जगह पे फिर लिखेंगे चौंतीस माइनस पच्चीस, ठीक है। सब मीटर में है, सब मीटर में है तो क्षेत्रफल वर्ग मीटर में आएगा, ठीक है। तो वर्ग मीटर को अंडर रूट के बाहर लिखेंगे। अब ये हो जाएगा अंडर रूट चौंतीस गुना चौंतीस में से छब्बीस घटाएंगे, चौदह में से छः गया आठ, दो में से दो गया शून्य, यानी आठ गुना चौंतीस में से सत्रह, तो सत्रह गुना चौंतीस में से पच्चीस घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, चौदह में से पाँच गया नौ, दो में से दो गया शून्य, यानी नौ आएगा, ठीक है, वर्ग मीटर। तो इस तरह से लिख लेंगे, सबको घटा देंगे पहले। तो चौंतीस को हम लिख सकते हैं, देखिए चौंतीस को लिख सकते हैं दो गुना सत्रह, सत्रह दूना चौंतीस, आठ को लिख सकते हैं दो गुना दो गुना दो, चौंतीस को दो गुना सत्रह, आठ को दो गुना दो गुना दो लिख सकते हैं, सत्रह को सत्रह ही रहने देंगे क्योंकि अभाज्य संख्या है, नौ को लिख सकते हैं तीन गुना तीन, इस तरह से वर्ग मीटर। तो पहले हम सबका अभाज्य गुणनखंड कर देंगे, तो चौंतीस दो गुना सत्रह, सत्रह दूना चौंतीस, आठ हो गया, दो दूना चार, चार दूना आठ, सत्रह सत्रह ही हो जाएगा, नौ तीन तिहाई नौ। अब देखिए अंडर रूट में से एक एक बाहर हो जाएगा, तो यानी जो दो में से एक बाहर हो जाएगा तो दो गुना दो में से एक दो बाहर, सत्रह गुना सत्रह में से एक सत्रह बाहर, फिर दो गुना दो में से एक दो बाहर, तीन गुना तीन में से एक तीन बाहर, तो ये हो जाएगा वर्ग मीटर, ठीक है।
वर्गमूल निकालना है तो जोड़ा में से एक बाहर कर लेते हैं। तो देखिए दो गुना दो से एक दो बाहर, सत्रह गुना सत्रह से एक सत्रह बाहर, फिर दो गुना दो से एक दो बाहर, तीन गुना तीन से एक तीन बाहर, यानी कितना हो गया, गुना कर देंगे तो तीन दूना छः, छः दूना बारह, बारह गुना सत्रह कितना हो जाएगा, तो सत्रह दूना चौंतीस, हाथ में रहा तीन, सत्रह तीन बीस, यानी दो सौ चार वर्ग मीटर। क्षेत्रफल कितना आ गया, दो सौ चार वर्ग मीटर। तो लिखेंगे अतः तो त्रिभुज बीईसी का क्षेत्रफल निकल चुका है। देखिए त्रिभुज बीईसी, इस त्रिभुज का, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल निकल चुका है कितना, दो सौ चार वर्ग मीटर। तो ये तो हीरोन सूत्र से निकला। अब देखिए एक और क्षेत्रफल निकालने का सूत्र है एक बटा दो गुना आधार गुना ऊंचाई, एक बटा दो गुना आधार यानी ई बी। देखिए ये जो है क्या है, आधार है, और सी एफ ऊंचाई है क्योंकि लंब है ई बी पर, तो आधार पे जो भी लंब होगा वह वही ऊंचाई होगा त्रिभुज का। तो देखिए ई बी जो है, ई बी पर सी एफ यानी शीर्ष सी से ई बी पर लंब है सी एफ, ये जो सी एफ है ये क्या है, लंब है ई बी पर, ये रचना किए थे हम। तो सी एफ क्या हो गया, ऊंचाई इस त्रिभुज का, और आधार हो गया ई बी क्योंकि इसी आधार पे ये लंब है। तो एक बटा दो गुना आधार गुना ऊंचाई से भी क्षेत्रफल निकलता है। तो क्षेत्रफल दिया हुआ है और आधार मालूम है तो ऊंचाई ज्ञात कर लेंगे। देखिए आधार ई भी मालूम है सत्रह मीटर और क्षेत्रफल भी हमें मालूम हो चुका है दो सौ चार वर्ग मीटर। तो ऊंचाई हम ज्ञात कर लेंगे पहले सी एफ, ये जो सी एफ है ये हम ज्ञात कर लेंगे। तो लिखेंगे अतः त्रिभुज ई बी सी, त्रिभुज ई बी सी या B E C, B E C का क्षेत्रफल बराबर कितना आ गया, दो सौ चार वर्ग मीटर। तो त्रिभुज बी ई सी का क्षेत्रफल, तो क्षेत्रफल का क्षेत्रफल निकालने का एक और सूत्र है, क्या है, तो लिखेंगे एक बटा दो गुना आधार गुना ऊंचाई बराबर लिख देंगे दो सौ चार वर्ग मीटर। ठीक है, ये भी सूत्र त्रिभुज बी, त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए प्रयोग होता है जहां पे आधार और ऊंचाई दिया हो। तो देखिए क्षेत्रफल तो वही आएगा, ये इस सूत्र से भी निकालेंगे तो क्षेत्रफल तो वही आएगा। तो लिखेंगे एक बटा दो गुना आधार क्या है, आधार है ई बी, आधार क्या है तो ई बी, ई बी, ऊंचाई है सी एफ, ऊंचाई क्या है सी एफ बराबर 204 वर्ग मीटर। तो इसको फिर से एक बार चित्र देख लेते हैं। देखिए आधार हो गया ई बी, ऊंचाई हो गया सी एफ। तो आधार की जगह पे ई बी लिखेंगे और ऊंचाई की जगह पे सी एफ। तो ई बी मालूम है हमें 17 मीटर, तो लिखेंगे एक बटा दो गुना सत्रह मीटर गुना सी एफ बराबर दो सौ चार वर्ग मीटर। इस तरह से लिख लेंगे। हमें सी एफ चाहिए यानी ऊंचाई चाहिए, ऊंचाई सी एफ है तो सी एफ हमें ज्ञात करना है पहले। तो लिखेंगे एक बटा दो, तो डायरेक्ट हम सी एफ निकाल लेते हैं। देखिए ऊंचाई यानी सी एफ बराबर हो जाएगा दो सौ चार वर्ग मीटर गुना दो बटा सत्रह मीटर। तो दो भागा में है तो इस तरफ जाके गुना में हो जाएगा, सत्रह मीटर गुना में है तो सत्रह मीटर भागा में हो जाएगा। तो मीटर से एक मीटर काट देंगे, यहाँ पे मीटर स्क्वायर है यानी मीटर गुना मीटर है तो मीटर से एक मीटर कट जाएगा, बस मीटर बच जाएगा यहाँ पे। सत्रह से देखिए ये कटेगा कितना बार में, सत्रह से कट जाएगा एक, तीन इधर गया चौंतीस, सत्रह दूना चौंतीस यानी बारह बार में, ठीक है। तो कितना आ गया यानी बारह दूनी चौबीस मीटर, कितना आ गया चौबीस मीटर। देखिए बारह दूनी चौबीस, एक मीटर बच रहा था यानी चौबीस मीटर। तो सी एफ कितना हो गया चौबीस मीटर। तो सी एफ ज्ञात हो चुका है। देखिए ये जो सी एफ है, ये सी एफ यानी ऊंचाई, ऊंचाई कितना हो पता चला है चौबीस मीटर। ये जो ऊंचाई है, ऊंचाई निकल गया है। अब हम आसानी से इस समलंब चतुर्भुज का ए बी सी डी, जो समलंब चतुर्भुज है ए बी सी डी, इसका हम क्षेत्रफल ज्ञात कर लेंगे। कैसे, ऊंचाई मालूम हो चुका है, समानांतर भुजा दिया हुआ है, तो इसका सूत्र होता है, तो समानांतर ये समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए सूत्र होता है एक बटा दो गुना समानांतर भुजाओं का योग यानी ए बी जोड़ डी सी डी गुना ऊंचाई, ठीक है। तो ऊंचाई भी मालूम है, ए बी भी मालूम है, सी डी भी मालूम है, ठीक है। तो अब हम आसानी से इसका क्षेत्रफल ज्ञात कर लेंगे। तो लिखेंगे समलंब चतुर्भुज, तो लिखेंगे अतः समलंब, समलंब चतुर्भुज समलंब चतुर्भुज ए बी सी डी का क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा, एक बटा दो गुना A B plus D C Guna C F. देखिए ये होता है सूत्र, समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए एक बटा दो गुना समानांतर भुजाओं का योग। ए बी और डी सी क्या है, समानांतर भुजा है समलंब चतुर्भुज का, तो समानांतर भुजाओं का योग गुना ऊंचाई, एक बटा दो गुना समानांतर भुजाओं का योग गुना ऊंचाई। तो, तो देखिए इसको हम समझ लेते हैं, एक बटा दो गुना ए बी, देखिए ए बी, ये जो ये दोनों समानांतर है, ए बी और डी सी समानांतर भुजा है इस समलंब चतुर्भुज का, ए बी और C D A D C दो भुजा समानांतर होता है, तो ए बी और डी सी का जोड़ और गुना ऊंचाई, यानी यहाँ से यहाँ तक की दूरी, देखिए इसको ऊंचाई कहेंगे, ठीक है, यहाँ से अगर यहाँ तक बना दे तो इसको ऊंचाई कहेंगे, ठीक है। तो ये ही ऊंचाई देखिए इस शीर्ष से, तो ये शीर्ष है सी, इस समलंब चतुर्भुज का सी एक शीर्ष है, सी से हम लंब लिए थे, ए बी पर कह सकते हैं, ई बी कहें या ए बी कहें, ठीक है। तो सी एफ जो है ए बी पर लंब है, ए से बी पर लंब है या ई बी पर लंब है, एक ही बात है। तो ये देखिए ऊंचाई हो गया, ठीक है, जैसे यहाँ से यहाँ तक मान लीजिए एक लंब कर लंब बना लेते, ठीक है, डी एम, तो ये भी क्या होगा, ऊंचाई हो जाएगा इसका, तो ये चाहिए दोनों बराबर ही होगा, तो ये चौबीस मीटर है तो ये भी चौबीस होगा, तो ये तो बस समझाने के लिए हम कर रहे थे, ठीक है। तो ऊंचाई आ चुका है चौबीस मीटर, तो लिखेंगे यहाँ पे एक बटा दो गुना ए बी, ए बी कितना है, ए बी है पचास मीटर, ए बी पचास मीटर, पचास जोड़ डी सी, डी सी कितना है, तो डी सी दिया हुआ है तैतीस, तैतीस मीटर गुना सी एफ, सी एफ हम कितना लाए हैं, देखिए सी एफ लाए हैं चौबीस मीटर, तो गुना चौबीस कर देंगे, सब मीटर में है इसीलिए क्षेत्रफल वर्ग मीटर में आएगा, तो हम लिख देंगे यहाँ पे वर्ग मीटर, ठीक है, इस तरह से कोष्टक दे करके वर्ग मीटर, क्योंकि सब मीटर में है तो क्षेत्रफल वर्ग मीटर में आएगा। अब इसको हल कर लेते हैं, तो एक बटा दो गुना पचास तैतीस तिरासी गुना चौबीस, वर्ग मीटर। ठीक है, अब देखिए दो से बारह दूना चौबीस कट जाएगा, दो से चौबीस बारह बार में तिरासी गुना बारह कितना आ जाएगा, तो बारह तिया छत्तीस, हाथ में रहा तीन, बारह आठी छियानवे तीन निन्यानवे, यानी नौ सौ छियानवे वर्ग मीटर। तो प्रश्न चार का उत्तर हो जाएगा, यानी समलम चतुर्भुज ए बी सी डी का क्षेत्रफल हो जाएगा नौ सौ छियानवे वर्ग मीटर। तो इस तरह इस प्रश्न को हल करेंगे।